हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar police constable 21391 भर्ती, आप देखिएगा इससे रिलेटेड न्यूज़पेपर में भी अब अपडेट आने शुरू हो चुके हैं और इसमें बैठने वाले हैं 18 लाख प्लस अभ्यर्थी। वैसे तो इसमें 18 लाख प्लस अभ्यर्थी फॉर्म डाले हैं, लेकिन आप भी हकीकत जानते हैं कि बहुत से अभ्यर्थी Exam देने भी नहीं आते हैं, तो 14 से 15 लाख बैठ जाए वही मैक्सिमम होगा। हम बात करेंगे कि आपके जो बार बार सवाल आ रहा है कि सर अदर डिस्ट्रिक्ट में सेंटर देगा क्या, अदर डिस्ट्रिक्ट में देगा, तो मैं तो पहले भी आप लोगों को बताया था कि इस बार लगा हुआ है CSBC अच्छे तरीके से Exam लेने के लिए और आपका सेंटर भी अदर डिस्ट्रिक्ट देखने को मिल सकता है। तो वही चीज़ आपको न्यूज़पेपर में भी दिया हुआ है और ये बताया गया है कि जो सात को शिफ्ट बनाए गए थे उसमें से छः से शिफ्ट पर आपका Exam आपको कंडक्ट कराने जा रहा है CSBC। आखिर Admit card कब आएंगे इस बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, किस तरीके से आपको तैयारी करना चाहिए कि एक लाख सात हज़ार रिजल्ट में अपना स्थान बना पाए। उससे पहले ये देख लीजिए कि ये न्यूज़पेपर में आया है सिपाही भर्ती परीक्षा सात अगस्त से, इस बार होम सेंटर नहीं, यानी कि होम सेंटर कहने का मतलब कि जिस ज़िले से आप हैं उस ज़िले में आपका सेंटर नहीं होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिहार में सिपाही बहाली की रुकी हुई प्रक्रिया फिर से शुरू होने जा रही है। इस बार इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों के लिए छः चरणों में परीक्षा आयोजित की जाएगी। वैसे आप देखिएगा कि सात गो आपको शिफ्ट यानी सात दिन निर्धारित किया गया था, लेकिन उसमें से छः आपको दिन में रखा जाता है, एक रिजर्व कर रखा जाता है। इसलिए भी आप जानते हैं कि अगर कुछ अनहोनी होता है तो उस दिन Exam कंडक्ट कराया जा सके। ठीक, अब आप जानते हैं कि इसकी शुरुआत सात अगस्त से होने जा रही है, यानी अब आपके पास मात्र एक महीना बचा हुआ है। इस एक महीने को अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिएगा तो अच्छा स्कोर कर पाइएगा। और डर तो लगेगा ही जब आप तैयारी अब कीजिएगा तो, क्योंकि आपके पास अब गिने चुने दिन है। जब गिने चुने दिन होते हैं तो डर लगता है, और डर भी उन्हीं लोगों को लगता है जो पढ़ाई करते हैं। जो पढ़ाई ही नहीं करते उनको क्या डर लगेगा। ठीक, सो यहाँ पर देखिएगा सात अगस्त से शुरुआत होगा, ग्यारह अगस्त, अठारह अगस्त, इक्कीस अगस्त, पच्चीस अगस्त और अट्ठाईस अगस्त। देखिए सबका अलग अलग ये Exam है, मतलब कि आपका कौन से दिन में देगा अभी कोई नहीं जानता है। ठीक, सो आपका जो Exam है, क्योंकि इससे पहले आपको एक अक्टूबर, सात अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को होने वाला था, तो आप एक तनिक भी ना दिमाग में लगाइए कि अगर पहले आपका Admit card जारी किया गया था और आप एक अक्टूबर के Exam देने नहीं गए थे, सो आपका Exam अब नहीं होगा। आपका भी Exam होगा, जो पहले भी Exam छोड़ चुके हैं उनको भी मौका मिलेगा, यानी उनका भी Admit card जारी किया जाएगा। लेकिन Admit card अब जो जारी किया जाएगा सात से दस दिन पहले जारी किया जाएगा। इस बार जो Admit card होगा आपको देखिएगा कि लगभग एक सप्ताह के करीब जो समय बचेगा, यानी दस से सात दिन पहले Admit card जारी आपको देखने को मिल सकता है। ठीक, परीक्षा आपको ये जो मैंने आपको जानकारी लिया उस आधार पर बता रहा हूँ। परीक्षा पहली पाली जो होगा दस बारह से दो, ये एक नया चीज़ है कि एक दिन में एक शिफ्ट, और ये एक दिन में एक शिफ्ट आप देखिएगा अच्छे से Exam कंडक्ट करा लिया जाता है और क्वेश्चन पेपर में ज़्यादा उतार चढ़ाव भी नहीं देखने को मिलता है। नहीं तो एक दिन में देखिएगा दो शिफ्ट जब होता है तो क्वेश्चन पेपर में भी उतार चढ़ाव ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं। ठीक, इस बार होम सेंटर नहीं होगा। गौरतलब है कि सिपाही बहाली परीक्षा अक्टूबर दो हज़ार तेईस में हुई थी, लेकिन पेपर लीक होने से ये रद्द करनी पड़ी थी। तो वही चीज़ आपको इस पर लिखा हुआ है। CSBC के अध्यक्ष जो है ये सभी आपको सेंटर उपलब्ध कराने और आपको ये चीज़ के लिए बारे में आपको जानकारी सब दिए हुए हैं, न्यूज़पेपर वाले भी छापे हैं। यहाँ पर देखिएगा पाँच आपको सात दो हज़ार चौबीस का भी आज के भी आपको देखिएगा दैनिक भास्कर में भी आया है और भी न्यूज़पेपर में हिंदुस्तान में भी आया है कि एक अक्टूबर दो हज़ार तेईस को रद्द हुई थी परीक्षा। बस यहाँ पर इनसे एक त्रुटि हुआ है कि यहाँ पर पाँच लाख पंचा पाँच फाइव पॉइंट पंचानवे लाख से अधिक अभ्यर्थी शामिल होंगे। ये थोड़ा यहाँ पर थोड़ा मतलब कि ये चीज़ हो गया है, यहाँ पर मिसप्रिंट है इनसे आपको देखिएगा अठारह लाख से अधिक अभ्यर्थी हैं। अब Admit card तो उतना ही के जा, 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 दिया जाता है, जो Exam नहीं भी दिए हैं एक तारीख को उनका भी Admit card दिया जाता है। अब बशर्ते वो Exam देने आएंगे कि नहीं आएंगे उनके ऊपर है, ठीक। तो सिपाही भर्ती परीक्षा सा, सात अगस्त से अट्ठाईस अगस्त तक चलेगा। अलग अलग न्यूज़पेपर में आपको ये चीज़ देखने को मिला है। सब चीज़ आपको बताया गया है कि इसमें भी बताया गया है कि रिपोर्टिंग टाइम साढ़े नौ बजे है, यानी आप कह सकते हो कि ढाई घंटा पहले ही आपको रिपोर्टिंग टाइम है, लेकिन एक घंटा आपको समय दिया जाएगा अंदर जाने के लिए। अंदर एक घंटा बैठाया भी जाएगा, अंदर चेकिंग किया जाएगा, बाहर से तो चेकिंग होगा ही होगा, दो स्तरीय चेकिंग किया किया जाएगा। एक आपको अंदर भी चेकिंग किया जाएगा कि आप मोबाइल ब्लूटूथ ये सब मतलब किसी भी तरीके से पहले नहीं ना कहीं गाड़ कर रखे थे या कहीं पहले नहीं ना। इस समय देखिएगा दरोगा का जो Exam हुआ था तो उसमें एक लड़का पकड़ाया था, वो क्या किया था कि कुछ दिन पहले ही ले जाकर उस कैंपस में उसका Admit card मिला था, तो उस कैंपस में ले जाकर क्या कर दिया था कि वो आपको गाड़ दिया था मोबाइल और आपको फ़ोटो खींचकर उसका भेज रहा था, तले पकड़ा गया, ठीक। क्योंकि आपको जैमर का व्यवस्था बेहतरीन रहेगा तो बाहर आप कुछ भेज भी नहीं सकते और बाहर से कुछ आ भी नहीं सकता। लेकिन फिर भी लड़के क्या करते हैं, बदमाशी करते हैं कि जैमरे जाकर बुझा देते हैं। तो इस बार जो है आपको सुरक्षा का भी अच्छा मतलब चौको चौबंद है। इस बार जो सेंटर पर जो आपको इन्विजिलेटर मिलेंगे अदर अदर जगह के मिलेंगे, यानी कि आप डिस्ट्रिक्ट भी होगा आपका दूसरा, आपको पता ही होना चाहिए कि आपका Exam अलग जगह पर आपको, तो पूरी ये ये संभावना एकदम है, समझ लीजिए कि आपको नाइन्टी परसेंट संभावना है कि आपका अदर डिस्ट्रिक्ट में Exam होगा। अब ये देखो कोई भी चीज़ पर एकदम मुहर लगा देना उस समय मतलब गलत हो सकता है। जैसे कि अभी जो Exam का Admit card जारी किया जाएगा तो उसमें आपको जानकारी मिल जाएगा कि आपका किस जगह Exam होने जा रहा है। लेकिन मैं फिर भी बता देता हूं कि 90 परसेंट है और न्यूज़पेपर वाले भी अलग अलग निकालने शुरू कर दिए हैं मेरे अनुसार भी कि आपको अदर स्टेट डिस्ट्रिक्ट ही, माफ करना, अदर डिस्ट्रिक्ट ही सेंटर मिलेगा और अदर स्टेट वाले के भी लोगों को देखिएगा कि अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में Exam देने जाना पड़ेगा, ठीक। ज़्यादातर तो पटना में उन लोगों को Exam लिया जाता है, लेकिन अलग अलग डिस्ट्रिक्ट उनको भी भेज सकता है। अब ये जो आपको लेटर लिखा गया था इसमें भी साफ साफ आप देखिएगा कि सभी जानकारी दिया गया था कि आपका Exam हो छः शिफ्ट में होने जा रहा है, जिसका रिपोर्टिंग टाइम होगा नौ आपको तीस और आपको दोहरी तरीके से जांच किए जाएंगे। अब ये सब जांच इसलिए भी किए जा रहे हैं इस तरीके से कि भी आपका जो Exam कैंसिल हुआ था उसके बाद CSBC पर देखिएगा काफ़ी ज़्यादा दबाव है, ठीक। सी CSBC जो है यहाँ पर आप देखिएगा एक मिनट, CSBC जो है इस पर काफ़ी ज़्यादा दबाव है। देखिए अभी मैं बोर्ड पर वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ, कहीं दूसरी जगह हूँ, सब काम में आदमी बिजी है, इसलिए आप देखिएगा कि जो जानकारी आप लोग बार बार टेलीग्राम पर बोल रहे थे, व्हाट्सएप पर पूछ रहे थे, मैंने सोचा चलो मैं एक आपको जानकारी दे ही दूँ, थोड़ा मोटिवेशन मिल जाएगा आप लोगों को। देखिए पढ़ने वाले लड़के आपको पता होना चाहिए कि इस बार आपका वर्दी जुनून आपको जो है एकदम अंदर खोलना चाहिए खून में, एकदम आपको समझिए कि कि आप ये इस तरीके से सोच सकते हैं कि एक महीने आने वाला समय जो होगा ये आपका जो है आगे का भविष्य निर्धारित करेगा और अपना सपना पूरा करने में आपको पूरा तरीके से आपको जूझ जाना है, ठीक। क्योंकि पहले का आप देखिएगा, पहले बहुत से लोग अभी भी मुझे टारगेट करते रहते हैं कि चोरी नहीं बंद होगा, ये चीज़ नहीं होगा, आप लोग को भी मजाक उड़ाते रहते हैं। तो समय के साथ सभी का जवाब दिया जाता है। अभी शांति तरीका से क्या करना है, आपको छः से आठ घंटा आपको डेली आपको पढ़ाई करते रहना है, ठीक? क्योंकि कि लास्ट समय है, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करने पर ज़्यादा जोर दीजिए, नहीं तो फिर आपको क्वेश्चन जो है एकदम ऊपर से चला जाएगा, कन्फ्यूजन के कारण क्वेश्चन बहुत से गलती कर दीजिएगा। सो कम ही आपको मटेरियल है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन है तो आप अच्छे से पकड़ बनाकर Exam निकाल सकते हैं। और मेरा बात मानिए कि मैं जो आपको बताता हूँ ना कि साठ स्कोर जो है मेल का और फिफ्टी स्कोर जो फीमेल का, ये लोग बहुत से मजाक उड़ाते हैं कितना कैसे जाएगा, क्या होगा, कैसे जाएगा। आप देखिएगा जब आरटीआई मैं डालूंगा खुद ही, क्योंकि देखिए कट ऑफ तो जारी करता नहीं है CSBC हो सकता है कि इस बार अगर खुश हो तो जारी कर दे, क्योंकि इस बार चेयरमैन नए हैं तो कुछ आपको दिखाने के लिए। लेकिन अगर नहीं भी जारी करता है तो एक से डेढ़ महीना लगेगा रिजल्ट आने के बाद, मेरे आरटीआई का जवाब आ जाता है जल्दी ही और मैं आपको जानकारी दे दूंगा। जब जानकारी दूंगा तो उस समय मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। फिर भी मैं बताता हूँ कि ये सभी चीज़ डिपेंड किस पर करते हैं, क्वेश्चन पेपर पर एक तो यानी आपका क्वेश्चन कैसा है, क्या वायरल पेपर तो नहीं हुआ है, और तीसरे नंबर की कितने लड़के हैं, यानी कि अभ्यर्थी कितने हैं, स्टूडेंट कितने हैं, स्टूडेंट कितने हैं, इस पर डिपेंड करते हैं। तो ये सभी चीज़ आपको डिसाइड करता है सेफ स्कोर या आपका कट ऑफ। तो मैं कट ऑफ नहीं, सेफ ही स्कोर हमेशा बोलता हूँ, क्योंकि कट ऑफ तो बाद में आपको होता है ना, क्वेश्चन पेपर देखने के बाद आपको expected cut off, cut off तो फाइनली आयोग जारी करता है। ये एक्सपीरियंस के आधार पर बताता हूँ। और बहुत से लोग बोलते हैं कि ये चीज़ वो चीज़ नहीं होगा, देखो मनोबल गिराने वाले बहुत से लोग हैं, ठीक। आपको भी ये पता है कि अच्छा खासा रिजल्ट होने वाला है, फिजिकल पर मेरिट बनता है, तो क्यों मनोबल हम गिराए भाई, क्यों नहीं मनोबल ऊपर किया जाए और क्यों नहीं प्रोत्साहित किया जाए। आप देखें बहुत से लोग देखें सबके पास क्वेश्चन पेपर पहुंच गया, लेकिन किसने आगे काम नहीं किया, क्योंकि उनको पता था कि हमारा आधार ही वैसा है कि हम लोग अपने मतलब बढ़ाते रहते हैं, पैसा लेते रहते हैं, आगे बढ़ाते रहते हैं, हमको उससे मतलब नहीं है कौन पढ़ रहा है कौन नहीं पढ़ रहा है, ठीक। लेकिन जब अपने पर बात आती है तो फिर लगते हैं चिल्लाने की ये चीज़ यहाँ हो गया, वो चीज़ वहाँ हो गया। सो मेरे हिसाब से जो आपको लड़के Bihar police वाले हैं इस बार जो आपको Exam देने जा रहे हैं, सीरियस कैंडिडेट हैं, बड़ी आपको उम्मीद लगाकर बैठे हैं, गरीब घर से आते हैं कि इस बार अच्छे से फेयर तरीके से Exam, और मुझे पूरा भरोसा है कि CSBC भी बेहतरीन तरीके से Exam लेने की योजना में बना हुआ है। अगली बार विधानसभा चुनाव है तो इनके द्वारा ऐसा कुछ किया नहीं जाएगा जो कि गलत हो, ठीक। पहले आपको देखिएगा, इसलिए पहले जो Exam हुआ है एक अक्टूबर को, उसका पाँच दिन पहले ही पेपर आपको निकल चुका था। पाँच दिन पहले आप समझ लीजिए उसका क्या हाल हुआ होगा पेपर का, यानी किसके किसके पास नहीं जा सकता है। तो पढ़ने वाले लड़के इसमें कहाँ से आ पाएंगे? एक तो उनके पास पैसे की कमी होता है, ऊपर से आपको कम समय होता है, इधर उधर झांकने की भी उनको समय नहीं मिलता, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होता है। तो इस बार अपने पूरी जो इतना जो मैंने चीज़ बताया, ये चीज़ को इकट्ठा करते हुए Exam को निकलना है और मोटिवेट रहना है, डरने की ज़रूरत नहीं है। पहला नंबर डर लग रहा है, डर लग रहा है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। डर लगता है पढ़ने वाले स्टूडेंट को ही डर लगता है, और वैसे स्टूडेंट को डर लगता है जो कभी ज़िंदगी में पढ़े ही नहीं है, क्योंकि वो चोरी के भरोसे बैठते हैं। तो इस बार यह चीज़ नहीं होने वाला है और दूसरे के कहने से मत पढ़िए, ठीक। अपने ऊपर विश्वास है, आप लोगों को भी विश्वास है और अपने ऊपर विश्वास बना कर रखिए, ठीक। ओल बोल ओल बोल आकर कोई बोल देता है ना, कभी Exam में बैठा है ना कभी Exam निकाला है, बस वही चीज़ ओल बोल ओल बोल आकर बोल देता है, आपको डिमोटिवेट कर देता है, तो वो सबके चक्कर में ना रखिए, ठीक। वो ना तीन में है ना तेरह में है, वो कुछ में नहीं आता है। तो आपको बस ध्यानपूर्वक जो काम आपके लिए किया गया है, आपका आत्मा भी उसी काम करने में लग जाए, यानी कि पूरे दिल और दिमाग दोनों से लग जाइए, मतलब बेइज्जती नहीं कराना, इस बार झंडा गाड़ना है, अपने पापा मम्मी का जो सपना है उसे पूरा करना है, ठीक। बस इसी सोच के साथ मैं आपको ये जरूर याद दिलाना चाह रहा हूँ कि जब भी आपको ये लगे कि नहीं मेरे पास बहुत कम समय है, बहुत ज़्यादा समय है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा सात अगस्त जो आपके पास बचा है उसमें मात्र एक महीना समय है और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा समय दीजिए रिवीजन पर, ठीक। सो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखना बहुत बहुत धन्यवाद।